नमस्कार, स्वागत है आपका NewZ World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी।
और मैं हूं आपके साथ काजोल नारायण। आज हम बात करेंगे महंगाई पर। ये वो मुद्दा है जिस पर लगातार सालों साल चर्चा होती है। हर कोई महंगाई पर बात करता है क्योंकि दिन प्रतिदिन लगातार महंगाई बढ़ रही है और आम आदमी की जो आमदनी है उसमें कटौती होती हुई नजर आ रही है। जी हां, एक बार फिर से रसोई गैस सिलेंडर के दाम बढ़े हैं, साथ ही साथ पेट्रोल और डीजल के भी दाम बढ़े हैं। बता दूं कि पिछले 10 दिनों से लगातार ये बढ़ोतरी जारी है। पिछले 10 दिनों में रसोई गैस सिलेंडर में पिछहत्तर रुपए की बढ़ोतरी हुई है। इसके साथ साथ पेट्रोल की अगर बात की जाए तो पेट्रोल के दाम आसमान छू रहे हैं। कई राज्य ऐसे हैं जहां पर 100 से ज्यादा पर लीटर पेट्रोल मिल रहा है और कई ऐसे राज्य हैं जहां पर निन्यानवे अंठानवे रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। तो अंदाजा आप लगा सकते हैं कि आम जनता की जेब पर ये कितने भारी पड़ रहे होंगे। कोरोना जैसी स्थिति से अभी देश उभर रहा था, देश की जनता उभर रही थी। जहां एक तरफ ये कहा जा रहा है कि सेंसेक्स और निफ्टी लगातार उछाल दे रहा है और उस पर उछाल जो है वो बरकरार है, इससे देश की अर्थव्यवस्था मजबूत होगी। अगर अर्थव्यवस्था मजबूत हो रही है, निफ्टी और सेंसेक्स लगातार बढ़ोतरी कर रहे हैं, तो ऐसे में आम जनता की जेब पर मार क्यों पड़ रही है? इन्हीं सवालों के जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे। पारुल, जिस तरह से लगातार हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं कि महंगाई की मार लगातार जनता झेल रही है, बीते 10 दिनों से रसोई गैस सिलेंडर हो या फिर पेट्रोल और डीजल, जो कि आम जनता के लिए बेहद जरूरी है, रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल ये चीजें होती हैं, अगर इनके दाम यूं ही बढ़ते रहे तो आखिर मिडिल क्लास के जो लोग हैं वो कहाँ जाएंगे, कैसे अपना घर चलाएंगे?
बिल्कुल काजोल, देखिए जिस तरह से जो है लगातार दाम बढ़ते जा रहे हैं उससे लोगों के लिए जो है परेशानी लगातार बढ़ी रही है, क्योंकि एक तो कोरोना का समय था, पिछले साल जो लॉकडाउन लगा उसके बाद कई लोग बेरोजगार हो गए, लोगों की जॉब चली गई, कुछ की जिनकी जॉब बची, हालांकि कंपनीज ने ऐसा कर दिया कि सैलरी में कटौती कर दी, तो एक तरह से लोग पहले से ही परेशान थे।
हम्म।
क्यों? क्योंकि उनके घर का खर्चा चलाना भी मुश्किल हो रहा था लॉकडाउन में। लेकिन अब जैसे जैसे धीरे धीरे लॉकडाउन खुला, चीज़ें सामान्य होने लगी, उसके बाद अब लगातार जो महंगाई हो रही है वो लोगों के लिए मुश्किल बढ़ा सकती है और बढ़ा भी रही है, क्योंकि आज के समय में अब देखें लॉकडाउन के बाद से लोगों के पास जो है ज़्यादा काम नहीं है।
हम्म।
किस कितने लोग हैं जिनकी जॉब्स चली गई, जिनके जो अपने खुद के बिजनेस थे, छोटे बिजनेस थे, वो घर का अपना गुजारा करते थे, वो बंद हो गए लॉकडाउन की वजह से। ऐसे में अगर अब सरकार जो है वो लगातार ऐसे गैस सिलेंडर पे दाम बढ़ाएगी, पेट्रोल डीजल पे दाम बढ़ाएगी, तो लिहाजा लोगों के लिए मुश्किल जो है वो कम नहीं होंगी, लगातार बढ़ती ही जाएंगी। क्योंकि एक तो कोरोना की वजह से पहले ही लोग परेशान थे, लगातार जो है वो कोरोना महामारी की वजह से लॉकडाउन हुआ, लोगों के रोजगार छिन गया, लोगों के पास काम नहीं बचा। उसके बाद धीरे धीरे अब चीजें सामान्य हुई, उसके बाद अब आ, लेकिन उसके बाद भी अब जो है महंगाई अगर बढ़ रही है तो उसके बाद लोग जो है वो परेशान होंगे ही होंगे।
बिल्कुल पारुल, और लेकिन सवाल ये है कि क्या इस इन मुद्दों को लेकर सिर्फ राजनीति होती रहेगी या फिर जो सत्ता पक्ष में है या विपक्ष में है वो आपस में लड़ते रहेंगे, आरोप प्रत्यारोप करते रहेंगे, वार पलटवार करते रहेंगे, या फिर आम जनता के बारे में भी कोई सोचेगा? क्योंकि कांग्रेस ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये कहा गया, बाकायदा सिलेंडर उनके टेबल पर रखे हुए थे और ये कहा गया कि जब यूपीए की सरकार थी तब चार सौ रुपए का सिलेंडर मिलता था, अब जो सिलेंडर है वो सात सौ से ज्यादा का मिल रहा है या फिर हजार का मिल रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसे सवाल कांग्रेस कर रही है। विपक्ष में है, सर, आ, सरकार से सवाल करेगी ही, लेकिन सवाल ये भी है कि ये वही विपक्ष है, जब ये सत्ता में था तब जो आज सत्ता में है वो पार्टी, उस पार्टी की महिला नेता जो है वो सड़कों पर बैठ जाती थी और ये कहती थी कि इतनी महंगाई बढ़ रही है, रसोई गैस सिलेंडर इतना महंगा है। आज में और तब में जमीन आसमान का अंतर है। आखिर आम जनता क्यों इस राजनीति में पिसती है, क्यों महंगाई इतनी ज्यादा बढ़ रही है? क्या हम उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले समय में हमें थोड़ी सी राहत मिलेगी या अभी ये जो बढ़ती दरें हैं वो लगातार दिखती रहेगी?
जी बिल्कुल काजोल, देखिए आम दिनों में, आगे आने वाले दिनों में राहत मिलेगी या नहीं मिलेगी ये तो अभी कह नहीं सकते, क्योंकि जिस तरह से लगातार आ, कई दिनों से ये जो है प्राइस बढ़ रहे हैं उसके बाद अभी राहत मिलने के आसार तो कहीं नजर नहीं आ रहे। लेकिन ऐसे में जो आप विपक्ष की बात कर रही हैं, मुद्दा बनाने की बात कर रही हैं, देखिए विपक्ष में चाहे कांग्रेस हो या बीजेपी हो, सत्ता में कोई भी हो, उसके अगेंस्ट जो विपक्ष में है वो हर चीज को मुद्दा बनाता ही बनाता है, चाहे वो महंगाई हो या फिर कोई भी एक किसान आंदोलन हो, कुछ भी हो। और तो इसीलिए देखिए आज भी कांग्रेस, जैसा आपने भी कहा, कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हालांकि राहुल गांधी ने भी ट्वीट किया और केंद्र सरकार पर, मोदी सरकार पर जो है वो निशाना साधा महंगाई को लेकर। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि जनता को लूटा जा रहा है। क्यों? क्योंकि जो दिन पे दिन ये जो महंगाई हो रही है, Diesel petrol के दाम जो बढ़ रहे हैं और सब्सिडी ये जो गैस सिलेंडर के दाम बढ़ रहे हैं, तो राहुल गांधी अक्सर ही मोदी सरकार, केंद्र सरकार को घेरते हुए नजर आते हैं, चाहे वो महंगाई का मुद्दा हो, उससे पहले कोरोना हो, वैक्सीनेशन हो, तमाम ऐसी चीजें हैं।
हम्म
तो देखिए विपक्ष में कोई भी हो, वो सरकार कुछ भी अगर काम करेगी, विपक्ष का काम ही ये है कि सरकार को घेरना, सरकार के कामों पर उंगली उठाना और अक्सर जो है वो सरकार के बारे में बोलना। लेकिन देखिए महंगाई से राहत अब मिलेगी या नहीं मिलेगी ये तो अभी कह नहीं सकते। हालांकि देखिए सरकार जो है वो लगातार अर्थव्यवस्था को सुधारने की कोशिश कर रही है, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार को ये भी देखना चाहिए कि अभी हालात सामान्य धीरे धीरे होने शुरू हुए हैं। ऐसे में अगर वो महंगाई बढ़ाएगी, महंगाई एकदम से चरम पर हो जाएगी तो आम जनता जो है वो परेशान होगी होगी। क्योंकि देखिए कोरोना की वजह से, फिर से मैं वही कहूंगी, कोरोना की वजह से लोग बेरोजगार हो गए, काम नहीं है। अब धीरे धीरे चीजें जब सुधर रही हैं तो सरकार को भी धीरे धीरे ही चीजों में इजाफा करना बढ़ा, मतलब महंगाई जो है वो एकदम से नहीं बढ़ा देनी चाहिए, वो धीरे धीरे सोच समझ के ही कुछ स्टेप लेना चाहिए।
बिल्कुल
क्योंकि ऐसे में आम लोगों के बारे में सबसे ज्यादा सोचना चाहिए, मिडिल क्लास के जो लोग हैं उनके बारे में सबसे ज्यादा सोचना चाहिए।
बिल्कुल, और मिडिल क्लास की हमेशा से ये परेशानी रहती है। जितना हम फील्ड में निकलते हैं, जितना हम आम जनता से बात करते हैं, या या फिर अब हर चीज़ तो सोशल मीडिया पे ट्रेंड करती है, हर चीज़ सोशल मीडिया पे दिखाई देती है, कोई भी मुद्दा हो, कोई भी टॉपिक हो। तो जब भी हम देख रहे हैं जो मिडिल क्लास है ना, उन्हें हमेशा हर चीज़ से परेशानी रहती है, क्योंकि उनकी परेशानी लाजमी है।
इनकम कम है और खर्चे बहुत ज़्यादा है, परिवार चलाना मुश्किल हो जाता है। देखिए, जब बजट आया तब जो मिडिल क्लास के लोग थे या मिडिल क्लास की जो फैमिली थी उनको बहुत उम्मीदें थी। कई सर्वे में ऐसा देखा गया या सोशल मीडिया पर भी ऐसी तमाम चीज़ें आई कि मिडिल क्लास के लिए इस बजट में कुछ नहीं था। देखिए, बजट से वैसे ही नाखुश है मिडिल क्लास, और तब उसके बाद ये महंगाई, आने वाले समय में महंगाई कम हो गई या नहीं हो गई इस पर कुछ कहना अभी संभव नहीं है। लेकिन जिस तरह से महंगाई बढ़ रही है, आम जनता के लिए बहुत मुश्किल का समय है। ये कहा जा रहा था कि 2021 में जो अर्थव्यवस्था हमारी 2020 में बिगड़ी थी कोरोना की वजह से, 2021 में वो ठीक हो जाएगी। लेकिन अब जिस तरह की शुरुआती साल की शुरुआत में ही हम देख रहे हैं कि इतनी महंगाई हो गई है, बीते 10 दिनों से लगातार महंगाई हो रही है। और पारुल, ये भी चीज़ें देखिए, ये, ये तो बात हो गई रसोई गैस की और petrol और Diesel की, इसके अलावा सब्जी भी काफ़ी कई जगह पर महंगी नजर आ रही है। किसान ये कह रहा है कि उनकी सब्जी बहुत सस्ते दामों में खरीदी जा रही है मंडियों में, इसलिए वो गुस्से में फेंक कर भी चले जा रहे हैं। कई जगह से ऐसी खबरें भी आ रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, ऐसी बिहार से ऐसी तस्वीर आई थी।
हाँ बिल्कुल ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं। लेकिन जो शहरों में लोग रहते हैं उनका ये कहना है कि महंगाई की मार वो झेल रहे हैं, सब्जियां भी लगातार महंगी हो रही है। अगर प्याज की बात की जाए तो सबके घरों में इस्तेमाल होती है और रोजाना इस्तेमाल होती है। प्याज इस वक्त पचास रुपए किलो, चालीस रुपए किलो मिल रही है, जो प्याज अमूमन दस रुपए किलो या पंद्रह रुपए किलो मिलनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल काजोल, मैं एक बात यहाँ पे ये भी जोड़ना चाहूँगी कि जब लॉकडाउन हुआ, कोरोना का समय था, तो कई सारे स्टडीज़ और रिसर्च हुए थे, जिसके बाद ये चीज़ें निकल के सामने आई थी कि लॉकडाउन की वजह से भारत भारत ही नहीं पूरी दुनिया जो है वो अब से कई साल पीछे चली गई है, अगर हम आर्थिक उसकी बात करें तो।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में अगर देश जो है, हम भारत की बात करेंगे, वो कई साल पीछे चला गया, लोग जो है वो अपने अभी जो थे लॉकडाउन से पहले उससे कई साल पीछे चले गए। वो क्यों? क्योंकि एकदम सामान्य तौर पर सारी चीजें बंद हो गई थी, पूरा देश जो है वो बंद हो गया था। तो उसके बाद अब धीरे-धीरे जो है चीजें सामान्य होंगी, धीरे लोगों को समय लगेगा और वो लग भी रहा है। अगर हम अब चीजें जो हैं वो मतलब फ्लैट उस पर आ चुकी हैं और चीजें धीरे-धीरे ठीक हो रही हैं, ऐसे में अब लेकिन इस तरह से अगर जो है महंगाई बढ़ेगी तो उस लिहाजा जो है लोगों को परेशानियों का सामना करना ही पड़ेगा। क्योंकि देखिए, अगर, अगर हम कहें कि हम लॉकडाउन के समय में पाँच साल पीछे चले गए तो ऐसा तो होगा नहीं कि लॉकडाउन खुला और उसके हम चार दिन बाद ही या चार महीने में ही चीजें एकदम ठीक हो जाएं, कि हम बैक टू ट्रैक आ जाएं, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हुआ है और ऐसा होगा भी नहीं।
हम्म।
तो ऐसे में सरकार को जो है वो कहीं ना कहीं मेरा मानना है कि सोच समझ कर कदम उठाने चाहिए, सोच समझ कर जो है महंगाई करनी चाहिए, क्योंकि आम जनता जो है मिडिल क्लास स्पेशली और जो मिडिल क्लास से नीचे लोग आते हैं उनके लिए ऐसे में परेशानी बहुत है, क्योंकि महंगाई जो है वो लगातार बढ़ेगी, लोगों के पास अभी पैसा नहीं है, रोजगार नहीं है।
हम्म।
कितने फैमिलीज ऐसी हैं, कितने लोग ऐसी हैं जहां पर घर चलाने वाला एक ही इंसान है, चाहे वो मेल हो या फिर फीमेल हो, एक ही इंसान कमा रहा है घर के लिए और वही अपना घर चला रहा है। तो ऐसे में उसके लिए अपनी ज़रूरतें पूरा करना सबसे बड़ी चीज़ है। और ऐसे में अगर महंगाई होगी तो ये कहीं ना कहीं वो होगा कि जो अपनी रोज़मर्रा की जो ज़रूरत है वो ही पूरी नहीं कर पाएंगे, तो वो महंगाई का सामना कैसे कर पाएंगे।
बिल्कुल पारुल, और ये जो समस्या है वो बहुत बड़ी है। देखिए, हम तमाम मुद्दों पर बात करते हैं। अभी अगर ट्रेंडिंग टॉपिक्स की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे हैं, इसके अलावा तमाम राजनीति, पश्चिम बंगाल का चुनाव या फिर गुजरात के स्थानीय चुनाव, ऐसे तमाम मुद्दे हैं। लेकिन हमारा मकसद है, और NewZ World India लगातार आम जनता के सरोकार की जो खबर है वो दिखाता रहता है। हमारा मकसद है कि आम जनता की जो खबर है, आम जनता की जो समस्या है वो हम पहुंचाएं लोगों तक, ताकि जो आसपास के लोग हैं वो भी समझ सकें, वो भी जान सकें कि आखिर क्या हो रहा है। देखिए, अगर रूरल एरियाज की बात की जाए तो रूरल एरियाज में महंगाई का फर्क बहुत ज़्यादा पड़ता है। शहरी इलाकों में पड़ता है लेकिन रूरल एरियाज में और ज़्यादा पड़ता है, क्योंकि अगर बात की जाए कि योजना की, यहाँ मैं बात करूँ, देखिए सरकार को यहाँ मैं नहीं, आ, सरकार पर सवाल नहीं उठा रही हूँ, लेकिन एक योजना की मैं बात करूँगी, उज्ज्वला योजना, जिसके तहत आ, जो रसोई गैस सिलेंडर थे, चूल्हा था, वो महिलाओं को दिया गया था। देखिए, ये बहुत अच्छी योजना थी और इसका लाभ भी लोगों को मिला है, लेकिन वही सिलेंडर आज जब दूसरा, अब एक ही सिलेंडर तो पूरी ज़िंदगी भर नहीं चल सकता, उसमें आपको गैस भरवानी होगी तभी आप खाना बना सकते हैं, ईंधन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर वो भरने के पैसे नहीं है लोगों के पास तो आखिर इस योजना का लाभ कैसे लोगों तक पहुंच रहा है, कैसे महिलाएं अपना चूल्हा चौका कर सकती हैं?
बिल्कुल बिल्कुल काजोल, ये बिल्कुल सही बात आपने बोली है इस टाइम उज्ज्वला योजना की। तो कहीं ना कहीं जो है सरकार ने उज्ज्वला योजना की शुरुआत तो की, महिलाओं को गैस सिलेंडर तो दिए, लेकिन वही बात है कि अगर लोगों के पास पैसे ही नहीं होंगे, महिलाओं के पास पैसे ही नहीं होंगे इतनी महंगाई में, तो वो अपनी ज़रूरतें कैसे पूरी कर पाएंगी, वो गैस सिलेंडर कैसे खरीद पाएंगी। जो अब लगातार जो है गैस सिलेंडर पे दाम बढ़ रहे हैं, Petrol Diesel पे बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में जब पहले ही लोगों के पास कम पैसा है, वो अपनी पहले ही ज़रूरतें पूरी नहीं कर पा रहे, तो इस महंगाई के समय में वो कैसे पूरी कर पाएंगे। वहीं इसी के साथ अब देखिए आगे क्या होगा, क्या लोगों को लगातार बढ़ते इन दामों से राहत मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये खैर देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए NewZ World India.